नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में शाउमी रेड्मी नोट 10 लाइट वर्सस ओपो ए 96 4G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो नोट 10 लाइट में 6.52 इंच जबकी ओपो ए 96 4G में 6.47 इंच की लेंथ मिलती है जोकी नोट 10 लाइट से कम है Width की बात करें तो, Note 10 Lite में 3.02 इंच जबकी Oppo A96 4G में 2.98 इंच की Width मिलती है जोकी Note 10 Lite से कम है बात करें थिकनेस की तो, Note 10 Lite में 0.35 इंच जबकी Oppo A96 4G में 0.33 इंच की थिनीस मिलती है अब बात करते हैं वेट की तो, Note 10 Lite में 209 ग्राम जबकी Oppo A96 4G में 191 ग्राम का वेट देखने को मिलता है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही इपस LCD की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, Note 10 Lite में 6.67 इंचर्ज जबकी Oppo A96 4G में 6.59 इंचर्ज मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन Note 10 Lite में 1080 by 2400 और Oppo A96 4G में 1080 by 2412 मिलता है स्क्रीन तो बोडी रेशियो Note 10 Lite में 84.62 प्रतिशत जबकी Oppo A96 4G में 84.25 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI डेंसिती की तो Note 10 Lite में 395 प्रति इंच जबकी Oppo A96 4G में 401 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्ज यानि विशेशता है की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्ज कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो Note 10 Lite में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera, Ultra Wide Angle camera, Macro camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है और OPPO A96 4G की बात करें तो इसमें 2 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की Primary Camera और आखिर में Depth Camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो कैमरा की तो Note 10 Lite में 10 different type के features मिल जाते है और Oppo A96 4G की बात करे तो उसमें 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Note 10 Lite में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 5 different features मिलते है और Oppo A96 4G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते है अईए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Note 10 Lite में Adreno 618 जबकि Oppo A96 4G में Adreno 610 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Note 10 Lite में Qualcomm Snapdragon 720G और Oppo A96 4G में Qualcomm Snapdragon 680 मिलता है बात करें RAM की तो, Note 10 Lite में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 4GB, 6GB की RAM मिलती है जबकि Oppo A96 4G में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB RAM मिल जाती है बात करें Internal Memory जिसको हम Storage भी कहते है वो Note 10 Lite में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 64GB, 128GB, 128GB की Storage मिलती है जबकि Oppo A96 4G में एक ही variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB Storage मिल जाती है Expandable Memory की बात करें तो Note 10 Lite में अप्टो 512GB जबकि Oppo A96 4G में अप्टो 1TB है ओपरेटिंग सिस्टम दोनों फोन में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी, Note 10 Lite में 5020MH जबकि Oppo A96 4G में 5000MH देखने को मिलती है अई अब में फीचर को देखते हैं Colors की बात करें तो Note 10 Lite में 4 Colors जबकि Oppo A96 4G में 2 Colors ओप्शन मिलते है Sub Information देखने के बाद बात करें Price की तो Note 10 Lite में 3 Variant देखने को मिलते है जिसमें की 4 GB RAM 64 GB Storage के साथ 12,999 रूपीज 4 GB RAM 128 GB Storage के साथ 15,999 रूपीज 6 GB RAM 128 GB Storage के साथ 15,999 रूपीज में मिलता है और बात करें Oppo A96 4G की तो उसमें एक ही Variant मिलता है जो की 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 19,999 रूपीज में मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं प्रांज और कॉंस यानि की फाइदे और नुकसान की तो Xiaomi Redmi Note 10 Lite में 3 फाइदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Oppo A96 4G की तो उसमें 8 फाइदे और 5 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फोन सेम ही है, में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, फ्रंट सेलफी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है, परफोर्मेंस में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Oppo A53 2020 है, दुसरा Xiaomi Poco X3 है, तीसरा Xiaomi Poco M2 Pro है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi 9 Prime है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना